दोस्तों नमस्कार श्रागत आपका फिर से एक नए ब्लोग में दोस्तों आज हम मौजूद हैं समसावाट टाउन के रेलवे इस्टेशन पर और जह हम आपको दिखाते हैं कि यह रेलवे इस्टेशन कैसा बना हुआ है तो बने रहे हैं वीडियो में मारे साथ इन नजारा आ और यहां पर आप लोगों को मिल जाती है टॉयलेट करने की शुद्दा यहां बनी हुई है यहां ज्यादा भीड नहीं होती है तो साइड इसका यूज भी अभी नहीं हो रहा होगा क्योंकि बंद पड़ा हुआ है फिलाल क्योंकि एक ही टेन आती है ज्यादा टेन इदर से आती नहीं है और यहां आपको बैठने के लिए चबूत्रा बना हुआ है और फिर इसके आगे आपको पानी पीने के लिए भी शुद्दा मिल जाएगी और पानी चेक करते हैं पानी समने आ रहा है या नहीं आ रहा है तो देखते हैं दोस्तों पानी इसमें पूरी तरह आ रहा है इसमें भी पानी पूरी तरह आ रहा है और इसमें भी पानी आ रहा है तो सारी पानी की सुद्दा सही है एकदम चलिए आगे की तरब चलते हैं दोस्तों यहां पेड़ों की बढ़िया संदरता और नजारा बढ़िया है एक तरह के बगी इसे टाइब का बना हुआ है इस्टेशन ज्यादा बड़ा नहीं है क्योंकि यह टाउन है यहां से जो ट्रेंज आती है वो आपकी फत्यवाद बहा होते हुए इटावा और इटावा से मेनपुरी के लिए जाती है जिसका टाइम सामको अभी फिलाल पांच बजे का है टाइम चैंज होता रहता है तो टाइम आपको कभी किसी को जाना हो तो एक बार कंपरम जरूर कर लें और टिकट वगेरा की सुब्दा सब यहीं पर मिलती है चलिए हम बीट कर आते हैं आपको कहां से टिकट मिलेगी है अग्यां और यह सामने स्टाप रूम बने हुए है जहां रेलिवे का स्टाप रहता है और बोल्ड भी लगे हुए कि कौन-कौन से यहां पर अधिकारिया भी मौजूत हैं कौन-कौन सा स्टाप मौजूत है आप यहां से पर सकते हैं और यह काट घटिकोधर चलिए इसके अंदर चलते हैं हम दोस्तों यहां पर आपको मिलेगी टिकट और यहीं से बाहर निकलने का राष्टा भी है और अंदर आने का भी यहीं से रास्ता है और यह टिकट के लिए दो खिड़की बनाई गई और यहां से अब यही बार निकलने का रास्ता है और यही अंदर आने का भी रास्ता है इसी जी सड़क आपके समसाबाद मार्केट के लिए गई दोस्तों चैनल पर अगर आप पहली बार आएं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना हम ऐसी रोचक जानकारी आपके लिए लाते रहेंगे धन्यवाद दोस्तों